नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो Indian Currency है वहाँ पर जो इमेज आप महात्मा गांधी की देखते हैं, तो यहाँ पर जो इमेज है ये आई कैसे, कब से इसकी शुरुआत हुई, किसने इस इमेज को सेलेक्ट किया था, या फिर किसने इस इमेज को शूट मतलब कि खींचा था, या फिर कहें कि जो महात्मा गांधी की जो इमेज है उससे पहले किसकी इमेज यूज़ हुआ करती थी, और ये इमेज लगाने से क्या भारतीय करेंसी जो है या जो नोट है क्या उनकी कॉपी होना, यानी कि कोई उसका डुप्लीकेट बना सकता है नहीं बना सकता, जैसे हम सकते हैं फेक करेंसी, क्या वो आसान हो गई या मुश्किल हो गई, इन सब चीज़ों के ऊपर हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ। देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम चैनल का एक लिंक दिया मिलेगा, तो उस पर आप क्लिक करिए, एक चैनल खुल के आएगा, Self Study के नाम से ही चैनल खुल के आएगा टेलीग्राम पर। तो वहाँ पर आप लोगों को क्या होगा कि इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, बहुत सारे लोगों ने महात्मा गांधी की उनके जीवन काल में बहुत सारी इमेजेस खींची थी, उनकी फ़ोटो खींची थी, और शायद ही उन इमेजेस में से एक इमेज आप देखते हैं भारतीय करेंसी के ऊपर। देखिए, जब राष्ट्रपिता के रूप में तो ऑब्वियसली स्वतंत्रता के बाद कि भाई भारत की जो करेंसी है उसके ऊपर महात्मा गांधी को लगा देना चाहिए, एक विकल्प के तौर पे साफ प्रतीत हो रहा था कि भाई हाँ उन्हें लगा देना चाहिए। लेकिन ये हकीकत जो है वो 1996 में जाकर बनी कि भाई 1996 में आरबीआई ने कानूनी बैंक नोट के ऊपर एक स्थायी रूप से उनको वहां पर लगा दिया, चिपका दिया, ऐसा समझ लीजिए आप। तो ये इमेज सेलेक्ट कैसे हुई, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये जानते हैं। देखिए, गांधी जी का जो चित्र आप देखते हैं करेंसी के ऊपर, कहा जाता है कि 1946 के अंदर ही एक तस्वीर ली गई थी जहां भारतीय जो नेता, ब्रिटिश राजनेता Lord Frederick William Pethick Lawrence के साथ खड़े थे। ऐसा माना जाता है कि किसी अज्ञात फोटोग्राफर ने उनका ये शॉट लिया था। अब लिया किसी अज्ञात नहीं था। और यहाँ पर ये भी जो मतलब कि देखिए, आप ये इमेज आप देखेंगे ना तो इसमें आप एक स्माइल देखेंगे। मेरे पास कहाँ है, आगे है क्या? हाँ, ये तो अलग होगी जो आपने स्टार्टिंग में देखी ना, एक मिनट में दिखाता हूँ। ये जो आप स्माइल देख रहे हैं ना, ये बहुत ज़्यादा एक लुभावनी लगा कि भी हाँ यहाँ पर इसको लगा दिया जाना चाहिए, ये जो इमेज है इस चीज़ को लगा देना चाहिए। तो ये जो इमेज पसंद आई थी उस वक्त, क्योंकि उनकी स्माइल को देखते हुए वो काफ़ी ज़्यादा सही फिट हो रही थी। अब यह सार्वजनिक रूप से देखिए, पब्लिक रूप से ये पता भी नहीं है कि एक तो खींची किसने, दूसरे ये सेलेक्ट किसने की थी, किसने शॉर्टलिस्ट किया था इस इमेज को, वो भी नहीं पता यहाँ पर। रुपए के नोट के डिजाइन के काम के लिए देखिए जिम्मेदारी जो है वो department of currency management RBI को जाती है। ये आ, ये डिपार्टमेंट क्या करता है, पहले तो अप्रूवल लेता है आरबीआई का, कोई भी अगर डिजाइन डिजाइन में अगर कुछ भी फेरबदल करनी हो तो ये डिपार्टमेंट फर्स्ट ऑफ ऑल तो आरबीआई की अप्रूवल लेगा, फिर साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट का भी अप्रूवल यहाँ पर वो साझा करता है। क्लियर। अब गांधी जी पहली बार कब आए थे कि 1996 के अंदर ही आए थे क्या, उससे पहले नहीं थे क्या? नहीं, देखिए उससे पहले भी थे।
1969 के अंदर भारतीय मुद्रा पर उनको लाया गया था। उनकी सौवीं जयंती मनाने के लिए एक विशेष श्रृंखला जारी की गई थी। और उस वक्त के जो आरबीआई हुआ करते थे एल के झा, उनके साइन वाले नोटों में जो आप बैकग्राउंड में आप देखेंगे ना, ये बैकग्राउंड में सेवाग्राम आश्रम के साथ गांधी जी को वहां पर दर्शाया गया था। 1987 में अक्टूबर में गांधी जी की छवि वाले 500 रुपए के नोट की एक श्रृंखला भी शुरू कर दी गई थी। तो ऐसा नहीं कि 1996 से ही आए थे, उससे पहले आ गए थे, झलकी स्टार्ट हो गई थी, लेकिन पूर्ण रूप से 1996 में अपना लिया गया था। ये वाली बात है। अब उनसे पहले कौन था, ये थोड़ी सी इंग्लिश हिंदी गलत हो गई क्योंकि यहाँ पर अब मैंने क्या किया, इसको सीधा उठाया। मैंने पहले तो यहाँ पर ये हु अपीयर्ड बिफोर हिम, उसके सामने कौन आया, <laughs> ये गूगल ट्रांसलेशन है, मैंने वहाँ पर कॉपी पेस्ट किया है, बस ऐसे समझ लीजिए। तो ये थोड़ा गलत हो गया। तो यहाँ पर लिखा गया था कि 15 अगस्त 1947 में कुछ महीनों तक आरबीआई ने जो किंग जॉर्ज सिक्स है उसकी विशेषता वाले कुछ नोट जो है वहाँ पर जारी रखे थे। और भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनचास के अंदर अपना एक रुपये का नोट निकाला था, जिसमें आपने देखा होगा सारनाथ सिंह की जो स्तंभ वाले जो शेर है, तीन शेर आपको दिखते हैं, होते तो चार हैं लेकिन आपको तीन का ही फेस दिखता है, तो वो जो है वो वहाँ पर दिखाई दिया था। ये जॉर्ज छः जो है इसके स्थान पर उस सारनाथ सिंह ने ले ली थी। आरबीआई संग्रहालय की वेबसाइट कहती है कि स्वतंत्र भारत के लिए प्रतीकों का चयन किया जाना था कि भाई किसकी इमेज जो है वो हम पर लगाई जानी चाहिए। शुरुआत में तो यह महसूस किया गया था कि भाई ये जो राजा है इसकी इमेज हटाकर यहाँ पर महात्मा गांधी जी की जो है इमेज लगा देनी चाहिए। काफ़ी सारे डिज़ाइन जो है वो तैयार भी किए गए थे, लेकिन लास्ट में आते आते यह सहमति बनी कि जो सारनाथ शहर की राजधानी मतलब कि जो सिंह है उसकी ही इमेज वहाँ पर लगानी चाहिए। लेकिन देखिए काफ़ी हद तक डिज़ाइन भी तैयार कर लिए गए थे महात्मा गांधी के, ऐसा नहीं है कि नहीं किए गए थे। अब नतीजन क्या हुआ, 1950 में भारतीय गणराज्य से मतलब रिपब्लिक ऑफ इंडिया के द्वारा दो, पाँच, दस और सौ रुपए के मूल्य वर्ग के नोट जारी वहां पर किए गए थे। उन सभी पर क्या था, लायन कैपिटल वाटर मार्क था, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं। अब इन वर्षों में उच्च मूल्य वर्ग के कानूनी टेंडर पेश किए गए, मतलब काफ़ी सारे नोट छापे गए। शुरुआत में तो देखिए बाघ, सांबर, हिरण इन जीव जंतुओं के थे, लेकिन सत्तर के दशक में आते आते कृषि प्रयासों को दर्शाने वाले जो चित्र है या जो इमेजेस है उनसे बदल दिया गया। 1980 के दशक में आते आते वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति और भारतीय कला प्रतीकों पर जोर दिया गया। इस प्रकार आप देखेंगे तो आर्यभट्ट उपग्रह को आप दो रुपए के नोट पर देखते हैं, कृषि मशीनरी को आप पाँच रुपए के नोट पर देखते हैं, कोरोना व्हील को आप बीस रुपए के नोट पर भी देखते हैं। तो इस तरीके का आप देखेंगे ना तो आप यहाँ पर समझेंगे ना कि कैसे करेंसी आ रही है, करेंसी के ऊपर कैसे किन चीज़ों को बढ़ावा दिया जा रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकती है।
अब आते हैं कि गांधी जी का चित्र कब से प्रत्येक नोट पर छपा, तो इसका जवाब तो 1996 ही है। 1990 के दशक तक आरबीआई को यह महसूस हुआ कि देखिए जो रिपोग्राफिक टेक्निक है, ये एक टेक्निक क्या है, एक तरीके से प्रिंटिंग की एक टेक्निक है, ये इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रगति देखने को मिली, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर हम कह सकते हैं कि एडवांसमेंट आ गई थी। अब भारतीय जो आरबीआई है उनको लगा कि ये जो आप निर्जीव चीज़ों की इमेज लगा रही हैं बैंक नोट के ऊपर या फिर भारतीय करेंसी के ऊपर, तो इनकी कॉपी करना बहुत आसान है बजाय कि किसी मानव के चेहरे के। तो उनको ये महसूस हुआ। गांधी जी को उनकी राष्ट्रीय अपील के कारण चेहरे के रूप में चुना गया था 1996 में। आरबीआई द्वारा जो अशोक स्तंभ है उसके स्थान पर एक नई महात्मा गांधी की श्रृंखला जो वहाँ पर शुरू कर दी गई थी, जिसमें काफ़ी सारी सुविधाएं भी पेश की गई थी। तो ये थी आपके सामने एक छोटी सी कहानी कि कैसे महात्मा गांधी की जो इमेज है वो भारतीय करेंसी के ऊपर है। आई होप सो आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, पसंद भी आई होंगी। मैं ये जो एग्ज़ाम में देखिए, एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है कि कब से कौन सी कब पहली बार आए थे, कौन से नोट पर वो छपे थे, उनके इस बैकग्राउंड का, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को कवर कराई हैं। एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। खैर फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ आप लोगों को कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक चैनल दिया है, उसका लिंक दिया है, जाकर आप वहाँ पे क्लिक करिए तो आपको इस वीडियो की पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगी। और वीडियो पसंद आई है तो मुझे कैसे बता सकते हैं, एक सिंपल सा चीज़ है, लाइक का एक आपको बटन दिखाई देगा, ऑब्वियसली आपको पता ही है, उस पर क्लिक करिए, वो नीला हो जाता है आज की डेट में, उसको नीला करो तो उससे आपको पसंद आ जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन हैं, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी लिख सकते हो। खैर बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.